Hey friends, how are you all? I hope you all are doing well and busy in preparing your examination. Exam बहुत अच्छा चल रहा होगा और इस बीच बहुत सारे लोग बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा टेंशन में हैं और फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा मतलब हाइपर हो रहे हैं, ऐसा सोच रहे हैं कि एग्ज़ाम है, हमारा कुछ हुआ नहीं है, हमने कंप्लीट नहीं किया है, हम कैसे करेंगे और हम एग्ज़ाम कैसे क्वालिफाइड कर पाएंगे। तो ये सब चीज़ें देखिए नॉर्मल हैं। एग्ज़ाम जैसे जैसे पास होता जाता है, पास आता जाता है, वैसे वैसे हमें ये टेंशन होने लगती है कि हम कैसे एग्ज़ाम दें, है ना। तो सबसे पहले आपको हाइपर नहीं होना है, आपको टेंशन नहीं लेनी है, स्ट्रेस नहीं लेना है। अगर आपने अपना सिलेबस कंप्लीट कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है। अब आप क्वेश्चंस को और अपने सिलेबस को रिवाइज़ करना स्टार्ट कीजिए। अगर आपकी कुछ यूनिट्स बच गई हैं, आप नहीं कर पाए हैं किसी भी रीज़न से अपना सिलेबस कंप्लीट, तो आप उसे कंप्लीट कर लीजिए। अभी भी काफ़ी टाइम बाकी है, नथिंग इज़ इम्पॉसिबल। और ऐसा नहीं करिए कि कई लोग ऐसे हैं कि सो ही नहीं रहे हैं ढंग से, खाना ही नहीं खा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें स्किप मत करिए, क्योंकि अब ऐसा टाइम है जब आपको हेल्दी रहना, आपकी हेल्थ को सही रहना बहुत इम्पॉर्टेंट है, आपके माइंड को शार्प होना बहुत इम्पॉर्टेंट है। और अब ऐसा टाइम है कि अब आपको क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है इसकी प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि देखिए जब एग्ज़ाम होने वाला होता है, जब हम एग्ज़ाम हॉल में होते हैं, हमें आता सब कुछ है, हमने कर सब कुछ लिया होता है, बट कई बार ऐसा होता है कि सिलेबस तो कंप्लीट है, सारा कुछ कंप्लीट है, क्वेश्चन जब स्क्रीन पे आता है तब हम इतना ज़्यादा हाइपर हो जाते हैं, इतना ज़्यादा नर्वस हो जाते हैं, ऐसा लगता है कि आ, हम कर पाए हम कर पा रहे हैं या फिर नहीं कर पा रहे हैं, कर पा रहे हैं या फिर नहीं कर पा रहे हैं। और इस इस नर्वसनेस के कारण आप बहुत सारे क्वेश्चन जो आपको आ रहे हैं, है ना, वो भी आप अटेम्प्ट नहीं कर पाते या फिर जल्दबाजी में, हड़बड़ाहट में आप क्या करते हैं कि रॉन्ग आंसर को टिक करके आ जाते हैं, जिसके कारण जब आप एग्ज़ाम सबमिट कर देते हैं तो आपके मार्क्स कम आ जाते हैं। तो एग्ज़ाम हॉल में आपको ऐसा नहीं करना है कि बहुत ज़्यादा परेशान होके एकदम से स्ट्रेस में आके और आंसर आपने लगा दिया, है ना। तो अभी से अगर आप प्रैक्टिस करेंगे, अपने दिमाग को ठंडा रखेंगे और ढंग से एग्ज़ाम अटेम्प्ट करने की कोशिश करेंगे, कॉन्फिडेंस रखेंगे अपने अंदर कि हाँ मैंने पढ़ाई की है, मुझे आता है। और अगर आपने क्वेश्चन ढंग से रीड किया है, ऑप्शन सारे पढ़े हैं, तो आपको डेफिनेटली उसमें से एक जो करेक्ट आंसर है वो मिल जाएगा। अगर कोई यूनिट बच गई है तो उसको आप पहले फिनिश कर लीजिए, उसके बाद आप उसकी उससे रिलेटेड <clears throat> जो भी एम सी क्यू है वो कर लीजिए, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आप प्रैक्टिस भी करते जाएंगे साथ साथ, तो आपको कॉन्फिडेंस आता जाएगा कि हाँ मेरा ये वाला पोर्शन कंप्लीट हो गया, ये वाला हो गया, ये वाला हो गया, ठीक है। देखिए यूनिट फर्स्ट टू सिक्स जो है वो आपकी ग्रामर से रिलेटेड है, तो उसके लिए आप टेन टू फिफ्टीन डेज़ बचा लीजिए। इसकी प्रैक्टिस मुझे इन टेन टू फिफ्टीन डेज़ में बहुत अच्छे से कर लेनी है। उसके बाद जो आपका लिटरेचर पोर्शन है सेवन टू ट्वेंटी यूनिट्स, तो उसमें से भी जो दो यूनिट है सेवन एंड एट, तो ये दो यूनिट जो हैं ये आप एक दिन में कर सकते हैं अगर आपने पढ़ लिया है तो। अगर नहीं पढ़ा है तो फिर आपको दो दिन लग सकता है। एक दिन तो आपको फिगर ऑफ स्पीच के सारे टॉपिक करते हुए और उसके क्वेश्चन सॉल्व करने में लग जाएंगे, फिर आपको आ, मीटर वगैरह भी सारा कुछ समझना पड़ेगा कि क्या होता है ना। तो आ, परेशान मत होइए, आराम से करिए, सारा कुछ हो जाएगा। अभी भी हमारे पास टाइम है, अगर नहीं हुआ है सिलेबस कंप्लीट तो कर लीजिए। हाँ, हड़बड़ा हड़बड़ा कर परेशान होकर स्ट्रेस लेके कोई भी काम करेंगे तो नहीं होगा। अगर आपने अच्छे से कर लिया है कि हाँ मेरे पास अभी टाइम है और मैं कर लूँगा, अपना टाइम टेबल मेंटेन करके कि ऐसे ऐसे करना है मुझे, तो आप डेफिनेटली कर लेंगे और इतनी कोई बड़ा इशू नहीं है। So all the best to you all. और मुझे पता है कि आप सब कर लेंगे, इतना ज़्यादा घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। सो, आज का वीडियो मैंने बस इसीलिए बनाया क्योंकि बहुत सारे लोग अब जैसे जैसे एग्ज़ाम पास आ रहा है वो नर्वस हो रहे हैं और वो ये सोच रहे हैं कि आ, कैसे कर पाएंगे एग्ज़ाम में। तो आप बिल्कुल कर लेंगे, आपने पढ़ा है, इतने दिनों से आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आ, ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको नहीं आता है। हाँ, अगर कोई यूनिट बच गई है तो उसको, यूनिट भी नहीं बची होगी, आई I think कि कोई टॉपिक ऐसा बचा होगा, चैप्टर बचा होगा, या फिर कुछ भी ऐसा यूनिट का कोई छोटा एक पॉइंट बचा होगा, तो आप कर लीजिए उसको और बिल्कुल परेशान मत होइए। एग्ज़ाम बहुत अच्छे जाने वाले हैं हमारे। So all the best to you all. मेरे बहुत सारे टॉपिक पे मैंने पहले कहा था कि मैं वीडियोस लाऊंगी, पर ना लाने का एक रीज़न ये है कि पहली तो मेरी जो तबीयत थी वो ठीक नहीं थी, मैं बहुत ज़्यादा इस चीज़ से ही परेशान हो गई थी। <clears throat> एंड मुझे ऐसा लगा कि अभी इतना जल्दी हौच पौच में वीडियो बनाने का कोई मतलब है नहीं। मैंने आपको जो मुझे ऐसे लगते हैं कि ये इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं या फिर टेस्ट के लिए मुझे जो क्वेश्चन ऐसे लगते हैं कि ये बेनिफिशियल हो सकते हैं, तो वो मैं बीच बीच में आपके साथ शेयर करती हुई चल रही हूँ। तो अगर आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लीजिए। और मुझे जो भी टॉपिक ऐसा लगता है कि इम्पोर्टेंट होगा आपके लिए या फिर ये मटेरियल शायद आपके पास नहीं हो, तो वो मैं डेफिनेटली आपके साथ शेयर करूँगी। So thanks for watching English by Priya ma'am. Thank you so much and all the best for your exam. परेशान नहीं होना है, अच्छे से करना है सारी चीज़ें। Thank you.